हमारे देश हिंदुस्तान में सरकारें चाहे किसी की भी हो, हर सरकारें जब भी जनता के सामने जाती है, एक से एक बढ़ के वादे करती है और अपने वादे को पूरा करने के लिए यही सरकारें जब दोबारा फिर से जनता के सामने जाती है तो अपने साथ में कई सारे डेटा और कई सारे कागजात लेकर जाती है और इन्हीं डेटा और कागजात के माध्यम से वही सरकार फिर से जनता से कहती है कि हमने आपसे जो भी वादे किया था उन तमाम वादों को हमने पूरा किया है, ये रहा उसका सबूत। इन्हीं वादों में से एक वादा है हर घर शौचालय। सरकार के डेटा के हिसाब से, सरकार के कागजात के हिसाब से सरकार ने हर घर शौचालय बनवा दिया है, लेकिन हकीकत कुछ और है। आज भी गांव में कई ऐसे घर हैं जिन घरों में शौचालय नहीं है और उस घर के जितने भी सदस्य आज भी मजबूर है खुले में शौच करने के लिए। आज के कहानी में एक लड़की के घर में शौचालय ही नहीं होने के कारण शाम के वक्त मजबूरन खुले में शौच के लिए निकलती है, लेकिन वो लड़की जब एक बार घर से बाहर निकलती है दोबारा कभी घर ही वापस नहीं आती है। उस लड़की के घर परिजन उसकी हर जगहों पर तलाशी करते हैं, लेकिन उसका कहीं कुछ पता नहीं चलता है और आखिरकार दो दिनों बाद उस लड़की की डेड बॉडी पुलिस वालों को मिलता है। पुलिस जब इस केस की छानबीन करना शुरू करती है, बहुत जल्दी इस केस का खुलासा कर देती है। लेकिन पुलिस जब इस केस का खुलासा करती है और जब असलियत लोगों के सामने आता है तो इसे सुन करके हर कोई हैरान हो जाता है, परेशान हो जाता है। वाकई में दोस्तों, आज की जो कहानी है ये आपको भी कहीं ना कहीं सोचने और समझने पे मजबूर कर देगी। नमस्कार, आदाब, मैं हसमुद्दीन और आप देख रहे हैं सफ़र क्राइम। आज की जो सच्ची घटना मैं आपको सुनाने वाला हूँ, दरअसल ये घटना है उत्तर प्रदेश की। उत्तर प्रदेश का एक जिला पड़ता है mirzapur और इसी mirzapur के अंतर्गत एक थाना आता है जिगना। बात कर रहा हूं मैं 8 नवंबर 2022 के सुबह के आसपास। जिगना थाने इलाके से ही एक नहर गुजरता है और इसी नहर के रास्ते 8 नवंबर 2022 को जब एक व्यक्ति सुबह सुबह जा रहा होता है कि देखता है कि नहर किनारे एक बच्ची की डेड बॉडी पड़ी हुई है। उस बच्ची के गले पे किसी तेजधार हथियार को चला दिया गया था। जब वो व्यक्ति इस बच्ची को इस हालत में देखता है, वहां से उल्टे पैर भागते हुए गांव पहुंचता है और इस बात की खबर पूरे गांव वालों को देता है। गांव वाले जब इस तरह की खबर सुनते हैं, बहुत कम समय में काफ़ी तादाद में गांव के लोग उस नहर किनारे इकट्ठे हो जाते हैं। वहां पे जितने लोग मौजूद थे उस बच्ची की पहचान करने की कोशिश करते हैं। तभी उस भीड़ में से एक व्यक्ति सामने निकल कर आता है, उस बच्ची की डेड बॉडी को अपने गले लगा करके और जोर जोर से रोना धोना शुरू करता है। वहां पे तमाम मौजूद लोग जब उस व्यक्ति से पूछताछ करते हैं तो व्यक्ति कहता है कि दरअसल ये कोई और नहीं बल्कि मेरी ही बेटी है, जिसका नाम है सुरभि, जिसकी उम्र है लगभग 19 साल। तुरंत ही इस बात की खबर जिगना थाने पुलिस को दी जाती है। पुलिस भी तुरंत अपने दल बल के साथ घटनास्थल पर पहुंचती है और तुरंत ही सुरभि की डेड बॉडी को अपने कब्जे में लेकर के पोस्टमार्टम के लिए भेज देती है। लेकिन पुलिस जब सुरभि के पिता से उसके बारे में पूछताछ करती है तो सुरभि के पिता कहते हैं कि दरअसल मेरी बच्ची 6 नवंबर 2022 को शाम से ही गायब थी।
पुलिस जब पूछताछ करती है तो सुरभि के पिता कहते हैं कि 6 नवंबर 2022 को शाम को घर से ये कह करके निकली थी कि मैं शौच के लिए जा रही हूँ, लेकिन एक बार जब घर से बाहर निकली उसके बाद घर ही वापस नहीं आई। हमने उसकी हर जगहों पर तलाशी किया, दो दिन का समय बीत गया, लेकिन इसके बावजूद भी सुरभि कभी घर वापस नहीं आई। जब इस तरह की बातें सुरभि के पिता पुलिस वालों से कहते हैं तो पुलिस सुरभि के पिता से पूछताछ करती है कि जब तुम्हारी बच्ची दो दिनों तक घर वापस नहीं आई तो तुमने इस बात की खबर पुलिस में क्यों नहीं दिया। तो सुरभि के पिता कहते हैं कि साहब, हम पुलिस थाने पहुंचने ही वाले थे, तभी सुबह सुबह गांव में एक शोर शराबा हुआ कि नहर के किनारे किसी बच्ची की डेड बॉडी पड़ी हुई है। जब हम हम अपने पूरे घर परिजन के साथ यहाँ पहुंचे तो देखा कि ये कोई और नहीं बल्कि हमारी ही बच्ची सुरभि है। पुलिस सुरभि के ही पिता के तहरीर पर मुकदमा दर्ज करती है और इस केस की छानबीन करना शुरू करती है। पुलिस सुरभि के पिता से पूछताछ करती है कि क्या तुम्हें किसी पे शक है कि तुम्हारी बच्ची के साथ इस तरह की हरकत किसने किया है, या फिर तुम्हारी बच्ची यहाँ तक पहुंची कैसे। इस बात पे सुरभि के पिता कहते हैं कि साहब, हमें किसी पे कोई शक नहीं है। लेकिन जैसे ही पोस्टमार्टम रिपोर्ट आती है, एक बड़ा ही चौंकाने वाला खुलासा होता है। दरअसल पोस्टमार्टम रिपोर्ट से पता चलता है कि सुरभि तीन महीने की प्रेग्नेंट थी और सुरभि की मौत दम घुटने की वजह से हुई थी। जब इस तरह की पोस्टमार्टम रिपोर्ट सामने निकल कर आती है तो इसे देख करके पुलिस वालों को भी बड़ा अजीब सा लगता है कि जब सुरभि की दम घुटने की वजह से मौत हुई थी तो फिर उसके गले पे हथियार कैसे चलाया गया था। पुलिस जब सुरभि की प्रेगनेंसी को लेकर के उसके घर परिवार वालों से पूछताछ करती है कि सुरभि के साथ में इस तरह की हरकत कौन कर सकता है, इस बात पे सुरभि के पिता कहते हैं कि साहब, मुझे शक नहीं बल्कि बिल्कुल कंफर्म है कि हमारी बच्ची के साथ में इस तरह की हरकत किसने किया है। सुरभि के पिता कहते हैं कि साहब, इस तरह की हरकत कोई और नहीं बल्कि मेरे ही गांव का रहने वाला विकास ने किया है। पुलिस जब सुरभि के पिता से पूछताछ करती है कि विकास इस तरह की हरकत तुम्हारी बच्ची के साथ कैसे कर सकता है और तुम इतने यकीन के साथ कैसे कह सकते हो, इस पर सुरभि के पिता कहते हैं कि साहब, कुछ दिन पहले विकास हमारे घर में हमारी बच्ची के साथ में पकड़ा गया था। उस टाइम हमने विकास की बड़ी बुरी तरीके से पिटाई किया था और उसको धमकी भी दिया था कि आइंदा से हमारी बच्ची के आसपास कभी नज़र नहीं आएगा। हमने अपनी बच्ची को भी काफ़ी संभाला, उसको भी डांट फटकार लगाया और हमने अपनी बच्ची को भी हिदायत दिया कि आइंदा से वो विकास से कभी मुलाकात नहीं करेगा। दरअसल सुरभि के पिता अभी भी कुछ खुल करके साफ साफ पुलिस वालों को नहीं बता रहा था। पुलिस तुरंत ही अब विकास की तलाशी करना शुरू करती है। पुलिस जब विकास के घर पे जाती है तो पता चलता है कि विकास भी पिछले दो दिनों से घर से गायब है। पुलिस वालों को अब साफ कंफर्म हो जाता है कि इस केस में विकास का जरूर कोई ना कोई रोल है। पुलिस अब अपने पूरे दल बल के साथ और अपने खबरियों को काम पे लगा करके विकास की तलाशी करना शुरू करती है और बहुत जल्द ही पुलिस विकास को अपने कस्टडी में लेकर आती है। लेकिन पुलिस जब विकास को अपने कस्टडी में लेती है और फिर जब उससे पूछताछ करना शुरू करती है तो विकास भी अपनी पूरी सच्चाई कबूल कर लेता है। लेकिन जब इसकी पूरी हकीकत बताता है और जब इसकी सच्चाई पूरे गांव वालों को मालूम चलता है तो इसे सुनने के बाद किसी को भी अपने कानों पर यकीन ही नहीं होता है।
विकास बताता है कि दरअसल मेरा और सुरभि का पिछले कई महीनों से लव अफेयर चल रहा था। हम दोनों अक्सर बाहर मुलाकात करते थे। हम जब भी मुलाकात करते थे हम दोनों के बीच में संबंध भी बनता था। लेकिन इस बात की खबर ना तो विकास के घर परिवार वालों को मालूम था और ना ही सुरभि के घर परिवार वालों को मालूम था, और यह सिलसिला पिछले कई महीनों से चल रहा था। लेकिन इसी बीच विकास एक दिन गलती कर देता है। सुरभि से मिलने के लिए विकास सुरभि के घर पर रात्रि के वक्त पहुंच जाता है। जब रात्रि के वक्त विकास सुरभि के घर पे पहुंचता है और जब दोनों ये बंद कमरे में अकेले होते हैं, अचानक इस बात की खबर सुरभि के घर परिवार वालों को मालूम चल जाता है और सुरभि के घर परिवार वाले दोनों को रंगे हाथ पकड़ लेते हैं। उसके बाद सुरभि के घर परिवार वाले विकास की बुरी तरीके से पिटाई करते हैं और उसके बाद से पिटाई करके विकास को धमकी देते हुए कहते हैं कि आइंदा से मेरे बच्ची के आसपास भी नज़र नहीं आना चाहिए। अपनी बच्ची को भी काफ़ी समझाते हैं और उसको घर से बाहर निकलना बंद कर देते हैं। लेकिन इस बात की खबर गांव में किसी को भी नहीं मालूम चलता है। इसके बाद से विकास का और सुरभि का मिलना जुलना लगभग बंद हो जाता है, क्योंकि सुरभि के ऊपर सुरभि के घर परिवार वाले नजर रखना शुरू कर देते हैं। लगभग समय यूं ही धीरे धीरे गुजरता है। उसके बाद फिर से विकास और सुरभि दोनों एक दूसरे से मिलना जुलना शुरू कर देते हैं। लेकिन जब भी दोनों एक दूसरे से मिलते हैं, इन दोनों की मुलाकात के बारे में सुरभि के घर परिवार वालों को मालूम नहीं चलता है। एक दिन सुरभि जब विकास से मुलाकात करती है तो सुरभि कहती है कि दरअसल मैं तुम्हारे बच्चे की मां बनने वाली हूँ। जब विकास इस तरह की बातें सुनता है, सुनने के बाद विकास के पैरों तले जमीन खिसक जाती है। विकास सुरभि को समझाता है कि तुम इस बच्चे को अबॉर्शन करवा लो, लेकिन सुरभि विकास की एक भी बातें नहीं मानती है, अपने घर चली जाती है। अब सुरभि विकास के ऊपर शादी का दबाव देना शुरू कर देती है। लेकिन शादी का जब दबाव देना शुरू करती है तो विकास ये सोच करके डर जाता है कि अगर मैंने सुरभि से शादी कर लिया तो सुरभि के घर परिवार वाले मुझे काफ़ी हद तक नुकसान पहुंचा सकते हैं, और अगर मैंने सुरभि से शादी नहीं किया और अगर इस प्रेगनेंसी के बारे में सुरभि के घर परिवार वालों को मालूम चल गया तो भी सुरभि के घर परिवार वाले मेरे साथ काफ़ी नुकसान पहुंचाएंगे। विकास अब काफ़ी चक्कर में फंस चुका था। लेकिन विकास सुरभि को तमाम ये समझाने की कोशिश करता है कि तुम इस बच्चे का अबॉर्शन करवा लो। इसलिए एक दिन विकास मेडिकल जाता है और गर्भपात की दवा लेकर आता है। उसमें से एक दवा सुरभि को देता है खाने के लिए। सुरभि यही कहती है कि तुम मुझसे शादी कर लो, तो विकास कहता है कि ठीक है, एक बार ये तुम्हारा बच्चा अगर गर्भपात हो गया तो मैं तुमसे शादी कर लूंगा। लेकिन विकास के बातों पर सुरभि को यकीन नहीं होता है। उस गर्भपात की एक गोली तो खा लेती है, तब सुरभि को यकीन हो जाता है कि अगर मैं इस बच्चे का अबॉर्शन करवा लूंगी तो शायद विकास मुझसे शादी नहीं करेगा। उसके बाद से एक गोली खाने के बाद वो सारी गोलियां फेंक देती है और कहती है कि मुझे इस बच्चे का गर्भपात नहीं कराना है। इसी का आधार बना करके सुरभि विकास के ऊपर शादी का दबाव देना शुरू करती है। अब विकास को लगता है कि मैं बुरी तरीके से फंस चुका हूं, अब मेरे साथ कुछ ना कुछ तकलीफ होने वाला है। अब विकास अपने आप को बचाने के लिए एक षड्यंत्र बनाता है, लेकिन इस षड्यंत्र के तहत सुरभि को इस दुनिया से हटाने का तय कर देता है। विकास को लगता है कि अगर सुरभि को इस दुनिया से हटा दिया तो शायद मेरी सारी मुसीबतें टल जाएगी।
इसी षड्यंत्र के तहत 6 नवंबर 2022 को शाम के वक्त विकास ही सुरभि को नहर किनारे मिलने के लिए बुलाता है। जब शाम के वक्त सुरभि अपने घर से निकलती है तो अपने घर परिवार वालों से ये बहाना करके निकलती है कि मैं शौच के लिए जा रही हूँ। सुरभि के घर परिवार वाले भी उसे नहीं टोकते हैं क्योंकि उनके घर में वाकई में कोई शौचालय नहीं था। मजबूरन सुरभि के घर परिवार वाले भी सुरभि को बाहर जाने देते हैं, लेकिन सुरभि शाम के वक्त नहर किनारे विकास से मिलने के लिए पहुंच जाती है। नहर किनारे जब ये दोनों मुलाकात करते हैं उस वक्त भी विकास सुरभि को काफ़ी समझाने की कोशिश करता है, लेकिन सुरभि अपने जीत से पीछे ही नहीं हटती है। वो एक ही रट लगाए होती है कि मैं अगर शादी करूंगी तो सिर्फ और सिर्फ तुम ही से करूंगी और इस बच्चे की भी गर्भपात नहीं करूंगी। इसीलिए गुस्से में आकर के विकास सुरभि की गला दबा करके वहीं पर हत्या कर देता है और अपने ही षड्यंत्र के हिसाब से अपने साथ में एक तेजधार हथियार लेकर के गया था, उस हथियार को उसके गले पे चला करके और वहां से मौके से फरार हो जाता है। वाकई में जब ये पूरी कहानी पुलिस वालों को बताता है तो इसी के आधार पे पुलिस तुरंत ही विकास को अपने कस्टडी में लेकर के जेल भेज देती है। लेकिन पुलिस जब इस केस का खुलासा करती है और असलियत जब सुरभि के घर परिवार वालों के साथ साथ गांव वालों को मालूम चलता है तो इसे सुनने के बाद हर कोई हैरान हो जाता है, परेशान हो जाता है। फिलहाल पुलिस ने विकास के ऊपर गंभीर धाराओं में मुकदमा दर्ज करके जेल भेज दिया है। दोस्तों, इस कहानी को सुनाने का उद्देश्य मुझे किसी को परेशान नहीं करना है, किसी को तकलीफ नहीं पहुंचाना है। बस आपको बताना है, आप जहां भी रहें सुरक्षित रहें और अपनों का ख्याल रखें। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।